एक बार फिर से आपका स्वागत है OJAANK TIMES में लेकर आ गए एक बिग अपडेट। बांग्लादेश में नई सरकार का गठन देश के लिए एक महत्वपूर्ण मोड़ है। Mohammad Yunus का नेतृत्व इसे स्थिरता और पुनर्निर्माण की दिशा में ले जा सकता है। Mohammad Yunus का Paris से Dhaka लौटना एक ऐतिहासिक क्षण था। उनका स्वागत सेना प्रमुख और नागरिक समाज ने गर्मजोशी से किया, जो उनके प्रति विश्वास दर्शाता है। YUNUS ने स्वतंत्रता की सुरक्षा और युवाओं के पुनर्निर्माण के आह्वान के साथ शांति बनाए रखने का संदेश दिया। यह देश की नई दिशा के लिए महत्वपूर्ण है। अंतरिम सरकार का शपथ ग्रहण 8 अगस्त को होगा। सेना का समर्थन और 15 सदस्यीय सलाहकार परिषद का गठन स्थिरता सुनिश्चित करने के प्रमुख कदम हैं। सुरक्षा चिंताओं के बीच लोग अपनी सुरक्षा स्वयं कर रहे हैं। पुलिस की अनुपस्थिति और छात्रों का योगदान दर्शाता है कि स्थिति कितनी गंभीर है। हिंदू समुदाय की सुरक्षा चिंताएं बढ़ रही हैं। सीमा पर एकत्रित लोग और हमलों की खबरें अल्पसंख्यकों की सुरक्षा और संरक्षण की मांग को और प्रबल कर रही हैं। प्रशासनिक कार्य ठप हो गए हैं। कई अधिकारी छिप गए हैं और अवामी लीग से जुड़े कर्मचारी कार्यालय नहीं आ रहे हैं, जिससे सचिवालय का कामकाज प्रभावित हो रहा है। BNP की रैली और खालिदा जिया का संबोधन विपक्ष की सक्रियता को दर्शाता है। तारिक रहमान की चुनाव कराने की मांग से राजनीतिक दबाव बढ़ रहा है। अमेरिका, भारत और संयुक्त राष्ट्र ने बांग्लादेश की स्थिति पर प्रतिक्रिया दी है। सभी ने शांति बनाए रखने और अंतरिम सरकार के साथ काम करने की इच्छा व्यक्त की है। अस्थिरता के कारण विदेशी निवेश और स्टॉक मार्केट प्रभावित हो रहे हैं। व्यापार में भी अल्पकालिक व्यवधान आ सकता है, जिसके लिए नियामक हस्तक्षेप आवश्यक है। विरोध प्रदर्शनों के दौरान हिंसा और मीडिया पर दबाव की घटनाएं मानवाधिकार चिंताओं को बढ़ा रही हैं। राजनीतिक कैदियों की रिहाई की मांग भी जोर पकड़ रही है। शांतिपूर्ण संक्रमण, निष्पक्ष चुनाव और आर्थिक स्थिरता बांग्लादेश के लिए प्राथमिकता होनी चाहिए। सामाजिक सद्भाव और सभी समुदायों के बीच विश्वास बहाली आवश्यक है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Free study material and PDF content पाने के लिए हमें ज्वाइन करें YouTube, Instagram, Facebook, Telegram and WhatsApp पर।